तो ये जो टब वाला जो कल्चर मैं देख रहा हूँ, ये इतना बेस्ट लगा मेरे को कि किसान भाई छत में भी अपना कर सकता है और नीचे मुर्गी है तो।
हम्म। एक बार पानी में धो के सीधा बकरी को खिलाऊंगा।
क्या बात है सर, अभी हाँ।
मैं खिला चुका हूं एक बार, लेकिन अब मैं सीधा बकरी को खिलाऊंगा, जो कोई नहीं कर पाया है अभी तक रायगढ़ में।
क्या बात है, ठीक बात है।
भारी हो।
भारी हो गया है और एक के ऊपर एक।
अब इसको जो एक मुट्ठा गोबर चाहिए था वीकली, अब वो चार मुट्ठा मांग रहा है।
हाँ। अच्छा, हाँ हाँ। अच्छा, जैसे एक किलो अंजोला कोई भाई अगर खरीदता है या उसका चाष करना चाहता है तो उसको जैसे कितने दिन में वो डबल हो जाएगा और कितने कितने दिन में निकालना है, कैसा है थोड़ा?
हाँ,
हाँ, वही वही।
किसान करते क्या है, पहला सप्ताह बड़ा उमंग रहता है कि ये, दूसरा सप्ताह ये, तीसरा सप्ताह भूल जाते हैं।
हाँ हाँ। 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 हाँ।
दस डिसमिल ज़मीन है तो वो दस हज़ार और बारह हज़ार का नौकरी करने किसी भी जगह जाने की ज़रूरत नहीं है।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं समीर मलिक एक बार फिर स्वागत करता हूं आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में। ये देखिए, मैं अपनी कार पे आ चुका हूं। यहां पर आज एक सर के घर आए हैं जहां पर आपको बीएसएफ फार्मिंग और उसके साथ साथ में आपको अंजोला फार्मिंग की पूरी जानकारी देंगे और सर से मिलवाएंगे। तो हम आ चुके हैं हमारे सर के यहाँ, आइए आपको इंट्रोड्यूस कराते हैं सर से। सर आपका नाम बताएं सर।
नमस्कार, मैं सुजय कुमार चटर्जी, कृष्णापुर, रायगढ़।
अच्छा,
पिछले दो सालों से अजोला पे काम कर रहा हूँ और बीएसएफ पे, कुछ मुर्गियों पे भी मैंने काम किया है और तीनों चीज़ पे काम करते हुए समय तो काफ़ी लंबा लग रहा है, लेकिन निष्कर्ष यही निकला कि यदि फार्मर चाहे तो अपने घर में यदि उसके पास मिनिमम या अधिकतम यदि पचास, तीस से पचास डिसमिल ज़मीन है तो वो दस हज़ार और बारह हज़ार का नौकरी करने किसी भी जगह जाने की ज़रूरत नहीं है। वो घर बैठे बहुत अच्छा से अपना परिवार चला सकता है और कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। मैं यही व्यक्तिगत अनुभव से, अपना जो व्यक्तिगत अनुभव है उससे मैं ये बात बोल रहा हूँ। ठोस वजह है कि अज्ञानता के कारण आदमी लोग बहुत सारे गलतियाँ करती हैं, लगातार करते करते थक गए हैं और बहुत सारे ऐसे हो गए हैं जो पैसा भी अब लगाने के इच्छुक नहीं है, स्पेशली पोल्ट्री फार्मिंग में, फिश फार्मिंग में, क्योंकि बहुत सारा उन लोग को प्रॉब्लम्स आता है। क्योंकि मैं बहुत नज़दीक से इस सब चीज़ को देखा हूँ, समझा हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल। सर जो हैं अभी बहुत अच्छे तरीके से फ्री रेंज में आप लोग अंजोला के साथ साथ में कहना चाहिए कि जो आप यहाँ पे अंजोला जैसे देख पा रहे हैं सर के पीछे में, ऐसे ही बहुत सारा टब उधर लगा हुआ है पीछे थोड़ा, हाँ थ्री हंड्रेड का जो है, और इन्होंने बाहर में लगाया है।
मोर देन थ्री हंड्रेड।
मैं आते ही पहला सवाल ये किया कि सर यहाँ पे मच्छर वगैरह होता है कि नहीं होता है, तो उसके बारे में भी बताएंगे।
और कहना चाहिए कि आप लोगों को फ्री में प्रोटीन का जो सोर्स है आ, कहना चाहिए बीएसएफ है ना सर?
बीएसएफ।
बीएसएफ बीएसएफ भी कितना ग्रोथ है, कैसा है, उसके बारे में बताएंगे। तो मेरे ख्याल से आज का वीडियो बहुत अच्छा टॉपिक पे होने वाला है एक छोटे किसान लोगों को। आप चाहें तो यहाँ से अंजोला जो है अच्छी वैरायटी का वो भी आप ले सकते हैं, किलो दो किलो तीन किलो जो अपना फार्मिंग करना चाहते हैं।
हम लोग अजोला को लगाने के पहले इसमें कुछ मिट्टी देते हैं और कुछ गोबर खाद देते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा।
गोबर खाद
हम्म।
से इसको एक दिन करके छोड़ देते हैं, धूप लगने देते हैं या बाहर में ही छोड़ते हैं।
जी।
उसके बाद गमली में दे के सिंपली पानी देते हैं और उसके बाद अजोला एक मुट्ठी छोड़ देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हर चीज़ करने का एक टेक्निक है।
अच्छा।
अजोला लिए और ऐसे करके बहुत कोई फेंक देते हैं, छींट देते हैं, लेकिन अजोला को ये जो देख रहे हैं, ये जो इनका जड़ है, ट्रैवलिंग कहीं से ला रहे हैं उस हालत में या कहीं से कुछ भी कर रहे हैं, ये टूटना नहीं चाहिए।
हम्म। ठीक बात है। हम्म। अच्छा अच्छा। हम्म। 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 अच्छा।
यही इसका जड़ है।
ओहो।
ये जड़ यदि आपका डैमेज हो गया तो आपका ये बढ़वार कम आएगी।
हम्म। कम आएगा हाँ।
जब इसमें बढ़वार आने लगे दस दिन के बाद प्रति सप्ताह आप एक मुट्ठी मुर्गी का चिकन में मुर्गी का जो ये है beet, वो दे सकते हैं या फिर ये गोबर दे सकते हैं, गाय का गोबर, भैंस का गोबर,
हम्म। हम्म। हाँ। beet, मुर्गी का जो beet हाँ। हम्म। तो गाय का गोबर सुनिए ना सर, गाय का गोबर कैसे देंगे? मतलब ताज़ा देंगे कि सुखा के देंगे?
ताज़ा भी दे सकते हैं, सूखा भी दे सकते हैं।
हाँ। और मुर्गी का beet?
वो उसको भी आप ताज़ा दे सकते हैं, सूखा दे सकते हैं।
अच्छा हाँ।
उसको लाइए, सूखा है तो उसको पानी में फुला के रखिए और उसके बाद उसको अच्छा से मैश करके और उसके बाद उसको हल्का लिक्विड जो बचा उसको खाली डालना।
हाँ। अच्छा। हाँ।
जो ऊपर में जो भी सूखा मिलता है,
हाँ हाँ हाँ।
कनकी माने माने घास उस जो पुआल उआल सब हट जाए, हटा दीजिए।
घास और हाँ हाँ। हटा दीजिए हाँ।
सिर्फ उसको एक मग माने आधा मग, आधा मग जैसा उसको डाल दीजिए बस।
हाँ। हाँ।
हर सप्ताह डालिए।
अच्छा ठीक है सर, हर सप्ताह हाँ हाँ वही वही।
आदमी किसान करते क्या है, पहला सप्ताह बड़ा उमंग रहता है किए, दूसरा सप्ताह ये, तीसरा सप्ताह भूल जाते हैं।
हाँ हाँ। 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 अच्छा हाँ।
यहाँ पर गलती होती है।
जी जी जी।
और हमारे जो कुजूर बाबू है वो प्रति सप्ताह इसमें अपना जो गोबर का है वो काम करते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
और हार्वेस्टिंग के लिए भी सिंपल है।
हम्म।
मैं तो मिट्टी बिना मिट, मिट्टी के भी फार्मिंग किया, मैंने इसको अजोला का उगाया हूँ, लेकिन उसमें खर्च ज़्यादा आती है जो किसान के लिए संभव नहीं है और बहुत वो जल्दी ख़राब होती है।
हम्म। संभव नहीं है हाँ। अच्छा अच्छा सर एक हाँ हाँ।
दूसरी चीज़ मैं बता दे रहा हूँ, कि इसको जब भी हम लोग करते हैं तो कोशिश करिए कि जहाँ पर भी हम कर रहे हैं खुले एकदम खुशी से करें और वहाँ पर कोई माने छेड़छाड़ ना करे।
हम्म हम्म। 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 अच्छा अच्छा।
आया कोई भी आया लात मार दिया ऐसा ना हो।
अच्छा अच्छा।
इसको थोड़ा सा जतन से करेंगे तो अच्छा होता है।
जतन से करें हाँ हाँ।
और जैसे आपका दस दिन हो गया, दस दिन के बाद प्रत्येक माने सप्ताह में एक दिन एक मुट्ठा गोबर देना है और कुछ नहीं करना।
हम्म। हम्म।
अब पानी जैसे मेरा एक लेवल है, लेवल से कम हो जाता तो फिर पानी दे देते हैं।
हम्म। अच्छा। फिर पानी दे देते हैं हाँ।
और रोज़ शाम को एक बार हम लोग फुहारा जैसा पानी दे देते हैं, बस
फुहारा जैसे हाँ। मतलब ऊपर से फुहारा जैसे पानी लगा देते हैं।
तो पानी लगा देते हैं।
तो सर एक आपने कैलकुलेशन किया होगा उस हिसाब से बताइए जैसे एक किलो अंजोला कोई भाई अगर ख़रीदता है या उसका चाष करना चाहता है तो उसको जैसे कितने दिन में वो डबल हो जाएगा और कितने कितने दिन में निकालना है कैसा है थोड़ा सा एकदम क्लीन फेद में बताइए एक बार है ना इसके बारे में हाँ।
हाँ। हाँ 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 उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। एक किलो अजोला यदि किसी फार्मर को चाहिए तो एक स्क्वायर फीट में बीस दो सौ ग्राम जैसा पंद्रह दिन के बाद से निकलने लगता है।
जी। अच्छा अच्छा वो 200 ग्राम निकलेगा।
दो सौ ग्राम निकलेगा तो उसी अपना आवश्यकता के अनुसार वो अपना स्पेस बना ले।
हाँ।
बहुत सारा ये है, प्लास्टिक में करके बना ले या पक्का टब में बना ले या ये प्लास्टिक का टब में कर ले, जैसा भी है।
अच्छा अच्छा हाँ। हम्म। जी। हम्म।
और इसका बहुत सारा काम है।
अच्छा हाँ थोड़ा उसके बारे में बताएं सर।
धान के खेती वाले के लिए तो सोने पे सुहागा है।
तो इसका पानी यूज़ होगा कि अंजोला ही यूज़ होगा कि सुखा के डालना है क्या करना है सर?
पानी भी यूज़ होगा, पानी यूज़ होगा, इसका मट्टी यूज़ होगा,
हाँ। अच्छा।
पानी यूज़ होगा, मट्टी यूज़ होगा और सूखा अजोला यूज़ होगा, गीला अजोला यूज़ होगा।
हम्म। अच्छा अच्छा हाँ।
अजोला का कोई भी चीज़ फेंकने वाला चीज़ नहीं है, नाइट्रोजन से परिपूर्ण है।
अच्छा अच्छा। अच्छा हाँ।
इसमें बहुत अच्छे मात्रा में नाइट्रोजन रहता है।
हाँ। अच्छा अच्छा।
जैसे हम लोग ये देख रहे हैं, ये मिर्चा का खेती गर्मी के समय अब तब में था, मैंने इसमें केवल अजोला का गमली का मट्टी डाला और एक सप्ताह में फल आने लगा।
हाँ दिखाएं सर हाँ। हाँ। अच्छा हाँ। हम्म। हाँ।
अजोला है इसमें और बीएसएफ का फ्रास है।
अच्छा हाँ।
बीएसएफ का फ्रास अभी स्टार्ट किए हैं देना और उसका भी रिज़ल्ट आप देख रहे हैं कि फूल पकड़ना कितना अच्छा से चालू हुआ,
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सर बहुत अच्छा फूल पकड़ा हुआ है और
फूल पकड़ना शुरू हुआ है।
इसमें फिर कोई विटामिन वगैरह नहीं दिए हैं कुछ नहीं एकदम नॉमिनल बहुत बढ़िया।
मैं कोई भी चीज़ नहीं देता हूँ,
अच्छा अच्छा पूरे ऑर्गेनिक बोल सकते हैं इसको हंड्रेड परसेंट।
हंड्रेड परसेंट।
ये हुआ हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक। अच्छा सर और एक सवाल आ रहा था मेरे को अंजोला के ऊपर अ, जैसे कि ये अंजोला कितने दिन तक नहीं निकालेंगे तो अच्छा रहेगा, है ना?
हम्म।
क्योंकि
पंद्रह दिन शुरू का,
शुरू का पंद्रह दिन, अगर उसके बाद जैसे अपन नहीं निकालते हैं।
बस। उसके बाद डेली निकाले, डेली निकाले, डेली निकाले, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ। हाँ।
यदि किसी कारणवश आप नहीं निकालते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ क्या होता है।
अच्छा। हाँ।
ये लाल आना शुरू होगा, ये लाल आना शुरू हुआ, अब ये बढ़ेगा, ये बढ़ेगा लाल होना।
जी जी जी, लाल आना। हाँ। अच्छा हाँ। जी जी जी।
कारण क्या है, ये पौधा बहुत भारी हो, अब इसको जो एक मुट्ठा गोबर चाहिए था वीकली, अब वो चार मुट्ठा मांग रहा है।
हाँ। अ, भारी हो गया है और एक के ऊपर एक हाँ। अच्छा हाँ हाँ। अच्छा मतलब इसको भी खुराक देना है समय
इसका खुराक देना है। मैं एक और पद्धति निकाल लिया हूँ, लेकिन उसमें मैं अभी काम नहीं कर रहा हूँ।
हम्म हम्म।
मैं दिसंबर में बच्चे लोग आएंगे तो कुछ काम करना है उसके बाद, तो उसमें जो है हमको कुछ केमिकल मंगाना है और उसके बाद मैं इस अजोला को ऐसे निकाल के एक बार पानी में धो के सीधा बकरी को खिलाऊंगा।
अच्छा अच्छा हाँ। हम्म। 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 क्या बात है सर अभी हाँ।
मैं खिला चुका हूं एक बार, लेकिन अब मैं सीधा बकरी को खिलाऊंगा, जो कोई नहीं कर पाया है अभी तक रायगढ़ में।
क्या बात है। ठीक बात है ठीक बात
चाहे आप भी Sameer जी, आप भी रखे हैं अजोला, बहुत सारे फार्मर से मिले हैं, लेकिन प्रोसेस में कमजोरी है।
है। हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
मैं इसी अजोला को बेस करके मैं फीड बनाया हूँ।
हाँ। अरे वाह।
50% azolla, 25% commercial feed एंड 25% गेहूं।
हाँ। अच्छा। क्या बात।
और मैं इसी बरसात में खिलाया हूं कि सर्दी हो मेरा मुर्गी को, नहीं हुआ।
अच्छा। नहीं हुआ क्योंकि ये तो नेचुरल है ना।
इसको ड्राई भी नहीं किया, धोया, उसके बाद ये तीनों को मिला के मैं फर्मेंटेड करके उसको खिलाया, कोई बीमारी नहीं।
अच्छा। हम्म।
वो जो ठंडा माने लग जाएगा या सर्दी होगा, ऐसा कोई नहीं। अब मैं असील मुर्गी भी रखा हूँ, डीपी क्रॉस भी रखा था और कड़कनाथ भी रखा था और सोनाली भी रखा था और प्योर देसी भी रखा था।
अच्छा। हाँ। हम्म।
और अभी मेरे पास प्योर देसी एक मुर्गी है और बाकी जो असील बचा है, असील को थोड़ा रखे हैं परब में पार्टी करने के लिए।
हम्म। हाँ बिल्कुल बिल्कुल ठीक है सर।
इसीलिए अभी इसी क्रम में एक यहाँ मुर्गा रखे हैं, उसको हाँ ढक के रखे, उसको डीवार्मिंग कर लिए हैं।
हम्म। अच्छा अच्छा ढक के रखे हैं क्या? चलिए एक बार दिखाइए उसको। तो आप लोग तो मुर्गे उर्गे को यही सब अ, खिला देते होंगे है ना अंजोला वगैरह?
लेकिन मेरा फीड में वही सब है ही है, अभी तो सब ढक दिए हैं।
हाँ, फीड में वही सब है है ना? कोई नहीं कोई नहीं ऐसे बाहर से ही देखेंगे तो।
ये देखिए,
क्या बात। हाँ अच्छा बड़ा है जी। हाँ हाँ हाँ। अच्छा बड़ा है मुर्गा। ठीक है ठीक है ढक दीजिए।
क्योंकि दिन तक इसको केवल बीएसएफ खिलाया और मैं स्टैंड में ले आया और अभी तीन दिन हुआ डीवार्मिंग कर रहा था और आज से उसको शाम को अच्छा मैंने उसको हीट पे लाने का फीड चालू कर दिया।
हम्म। अच्छा। हाँ। हम्म। नहीं वो तो हेल्दी हो गया है दिख भी रहा है हेल्दी बहुत सुंदर।
और हम लोग घर में यहाँ थोड़ा थोड़ा कुछ कुछ करते हैं।
हम्म।
मई पाँच मई विश्व पर्यावरण दिन में, दिवस में इतना गड्ढा करके अजोला और मुर्गी का beet का जो खाद मैं बनाया था, इतना गड्ढा मैं किया और इसको लगाया हूँ।
अच्छा। हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
उस समय ये गाछ का हाइट इतना था।
अच्छा अच्छा हाँ।
आज पाँच मई और आज का डेट, जबकि इसका यहाँ ट्रिमिंग कर दिया हूँ।
हाँ। आज बहुत सुंदर हाँ ताकि वो थोड़ा बूशी हो जाए हाँ।
हाँ ब्रांच ब्रांच निकले।
तो सर ये कौन सा वैरायटी है ये?
ये एक्चुअली हमारे यहाँ एक नर्सरी है तो वो उस दिन सबको गिफ्ट कर रहा था तो हम बोले हमको भी दे दे भाई।
ओहो। अच्छा वहाँ से लेके आ गया था हाँ हाँ हाँ।
और ज़मीन यदि, मेरा व्यक्तिगत ये है कि ज़मीन यदि आपका कड़ा हो गया है किसी भी कारण से, या पहले से पथरीला है, कुछ मत करे, अजोला उत्पादन करे, आप बिना स्वार्थ के फेंक दे,
हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। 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 हाँ जैसे आपने
ज़मीन में फेंक दे। जैसे हम तो जड़ में फेंके हैं,
हाँ हाँ। ठीक बात हाँ।
हाँ, ज़मीन में पूरा फैला दे, दो बार तीन बार साल भर में कर दे, और उसके बाद आराम से हल्का सा गोबर छींट के हल चला दे, ट्रैक्टर चला दे, ज़मीन की उर्वरा शक्ति बढ़ जाएगी और ज़मीन एकदम भुरभुरा हो जाता है।
हाँ। हम्म।
इसका मैं नमूना दिखाता हूँ,
जी। ठीक बात हाँ।
देखिए
हाँ हाँ हाँ।
एकदम हल्का।
मतलब हम लोग जो खाद वगैरह डाल करके जो उसको बनाते हैं हाँ।
जो हम लोग यूरिया में पैसा लगा रहे हैं ना, हाँ, डी डीएपी में जो एनपीके ये सब, ये एसएसपी में जो इतना हम लोग पैसा लगा रहे हैं, सब बंद।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हम्म। अच्छा।
यहाँ तक कि मैं एसएसपी भी नहीं डालता हूँ अजोला में।
इनके बारे में भी बताइए ना और चना वना बटर उटर लगाए हैं
वो
हाँ।
देखिए कितना ठो कठोर भैया में एकदम बहुत अच्छा से माने निकली है ये।
हाँ हाँ हाँ। एकदम पथरीले ज़मीन में जो आप लगाए हैं ये बहुत अच्छा है ये हाँ।
ये ये पालक साग, वो सरसों भाजी, और नहीं ये मूली साग है, वो ये ये पालक साग है,
अच्छा अच्छा हाँ। हाँ। अच्छा हाँ। अच्छा।
टमाटर का कितना माने कि है।
और टमाटर,
टमाटर भी कितना मस्त हुआ है सही बात है ये अंजोला ना वाकई में बहुत काम का है।
भैया देखना
हाँ।
मटर पूरा
मटर लगे हैं।
मटर हाँ।
साइड में, बाउंड्री वाल के साइड साइड में
गड्ढा गड्ढा का
क्या बात है।
मटर लगाए हैं।
हाँ।
अभी एक सप्ताह एक सप्ताह
ओकर कल, कलर देखना कलर खींचना कलर डालना।
उसका रंगत तो आप ही लोग बता पाएंगे। और सब जगह देखिए अजोला कुछ ना कुछ आपको दिखेगा।
नहीं बहुत नहीं तो भैया किसान हैं बहुत खेती बाड़ी के बारे में अच्छा नॉलेज रखते हैं वो देख के तारीफ कर रहे हैं मतलब अ, है इसमें क्वालिटी हाँ।
ये भिंडी गाछ मोर देन twenty twenty five times इसका हार्वेस्टिंग हो चुका है।
हाँ भिंडी हाँ भिंडी है। हाँ। अच्छा।
आज तक एक भी कीड़ा भिंडी में नहीं निकला और ना ही पौधा में कहीं पर कोई कीड़ा नजर आया।
हम्म। हम्म।
और कुछ नहीं हम लोग करते हैं, सिंपली शाम के समय फुहारा मार देते हैं तो मार देते हैं, उससे ज़्यादा नहीं कुछ।
अच्छा। हाँ। हाँ।
हम्म।
सिर्फ हम लोग जो शुरू में जो खाद दिए और उसके बाद अभी वो दिए हैं ये अ, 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 अजोला का जो भी है वो डालते हैं और बीएसएफ का फ्रास।
हाँ। अंजोला का चूरा वगैरह पानी वानी जो भी बचता है। हम्म।
जो बीएसएफ लार्वा जो खाना खाने के बाद जो बचती है, जो उसका मल मूत्र बोले, उसको हम लोग इसका जड़ में डाले हैं।
अच्छा हाँ। हाँ। डाले हैं बोलिए हाँ।
तो जिसके कारण अभी हम लोग को इस तरह का माने कीड़ा से हम मुक्त हो गए हैं। जो हम लोग को डर था ना, मैं इसके बाद अभी ग्राफ्टेड बैगन लाने वाला हूँ, उस पर भी मैं काम करूँगा, क्योंकि ये मेरा एक तरह का बोला जाए तो घर है और मैं यहाँ पर सब चीज़ का ट्रायल कर रहा हूँ।
हाँ।
मैं
अच्छा सर सुनिए, एक सवाल और आ रहा था कि जैसे कि आप जो एक ट्रे लगाए हैं, तो मेरे जो चैनल में मेरे जो सब्सक्राइबर हैं और मेरे जो किसान भाई हैं, वो अगर अंजोला लगाना चाहे तो एक ट्रे से कितने दिन में कितना किलो निकल सकता है और एक मुर्गी कितने दिन में कितना खाएगी?
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि आप ये बहुत लोग ना टंकी नहीं बना पाते हैं, है ना, सीमेंट टंकी नहीं बना पाएंगे या जगह जैसे छोटा रहता है उनके पास, या जैसे मुर्गियां भी हैं, तो ये जो टब वाला जो कल्चर मैं देख रहा हूँ ये इतना बेस्ट लगा मेरे को कि किसान भाई छत में भी अपना कर सकता है और नीचे मुर्गी है तो।
हम्म। हाँ, एकदम नहीं नहीं बनाए। हम्म। हम्म। हम्म।